गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। ज्योग्राफी में हम लोग देख रहे थे Population Geography, और Population Geography में क्या देखे हैं, इसे पार्ट वन और पार्ट टू आज है, तो शुरू करते हैं। तो Population Geography में बहुत सारे तथ्य देखे थे, और ज़्यादा देखना हो तो हमारे पार्ट वन का जो Population Geography का जो वीडियो है वो यूट्यूब चैनल पर जाइएगा तो उसे खोजिएगा तो मिल जाएगा। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं। आज क्या देखेंगे हम लोग, मानवीय कारक से शुरू करते हैं। तो मानवीय कारक मतलब क्या है? ये मानव के द्वारा किया गया कार्य या मानव के द्वारा किए गए कार्य का से पड़ने वाले प्रभाव। तो देखिए, किसी प्रदेश में जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले मानवीय कारकों में आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक, यही चार कारक ही प्रमुख होते हैं। आर्थिक कारक यानी इकोनॉमिकल में देखिए सेक्टर में किसी भी क्षेत्र में मानव निवास के लिए वहाँ जीविका में क्या होगा, जीविका के किसी न किसी साधन का पाया जाना अनिवार्य है। जीविका के साधनों में आखेट यानी शिकारी हो, पशुपालन, कृषि, खनन, उद्योग धंधे, व्यापार, परिवहन, विविध सेवाएं, बहुत सारे क्षेत्र हो सकते हैं आदि आते हैं, जिससे मानव का रोजी रोटी चल सके, तभी ना मानव वहाँ निवास करेगा। दूसरा देखिए, कृषि प्रधान देशों के उन भागों में जहाँ उपजाऊ मिट्टी सहित अन्य भौगोलिक परिस्थितियाँ कृषि के लिए उपयुक्त होती हैं, वहाँ मानव का निवास अधिक पाया जाता है। जैसे भारत के उत्तरी मैदान, चीन के मैदान, बंगा-, बांग्लादेश के डेल्टाई भाग में जनसंख्या अधिक होने का यही कारण है। और आगे देखिए, प्रौद्योगिकी विकास जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करने वाला एक प्रमुख कारक है। आधुनिक काल में प्रौद्योगिकी के विकास द्वारा नए नए यंत्रों यानी टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, यंत्रों, मशीनों, परिवहन एवं संचार के साधनों का विकास किया जा रहा है, जिससे औद्योगिक तथा कृषि उत्पादनों में उल्लेखनीय वृद्धि तथा जीवन स्तर में उत्पादन, जीवन स्तर में क्या होगा, उत्थान होगा, यानी डेवलपमेंट होगा, ऊंचाई की तरफ जाएगी, जिसके फलस्वरूप अन्य क्षेत्रों से औद्योगिक तथा आर्थिक रूप से विकसित क्षेत्रों के लिए जनसंख्या का स्थानांतरण होता है। यानी यह पुल फैक्टर है, आकर्षित करता है। आगे देखिए, मुख्यतः नगरीय क्षेत्रों पर नगर सॉरी मुख्यतः नगरीय केंद्रों पर स्थापित होते हैं। अतः रोजगार के लिए ग्रामीण जनसंख्या का पलायन नगरों की तरफ होगा। किसी प्रदेश में आर्थिक प्रगति होने पर उसमें भोजन तथा रोजगार की उपलब्धि के रूप में अधिक जनसंख्या के पोषण की क्षमता में वृद्धि हो जाती है, जिससे वहाँ जनसंख्या का निवास बढ़ने लगता है। सामाजिक सांस्कृतिक कारक जनसंख्या वितरण के प्रतिरूप, प्रतिरूप पर सामाजिक ढंग, वर्ग विभेद, वर्ग भेद, रीति रिवाज, परंपराओं, धार्मिक विश्वास तथा जीवन मूल्यों के प्रभाव को अपेक्षाकृत लघु स्तर पर देखा जा सकता है।
जिन रूढ़िवादी समाजों में सामाजिक मान्यताएं तथा धार्मिक विश्वास आदि परिवार नियोजन में बाधक होते हैं। नियोजन यानी भारत में जब आज़ादी के साथ ही यहाँ पर उसी समय से महसूस किया जाने लगा कि भारत की जनसंख्या अधिक है, तभी भारत सरकार ने एक बोतल निकाला। क्या था वो? वो परिवार नियोजन यानी जनसंख्या को नियंत्रित करना है। तो हिंदू पर आया, हिंदू लोग तो मान गए, लेकिन कुछ लोगों ने नहीं माना, कहा कि उनके तो भगवान ही कहे हुए हैं कि भाई अधिक से अधिक बच्चा पैदा करो वाली बात थी। तो आदि परिवार नियोजन में बाधक होते हैं। वहाँ जनसंख्या की वृद्धि दर तेज होती है, जिससे वहाँ जनसंख्या का घनत्व तेजी से बढ़ता जाता है। देखिए यहाँ पर विभिन्न मुस्लिम देशों तथा विकासशील देशों में सामाजिक प्रतिरोधों की जटिलता के कारण जनसंख्या की सघनता में चिंताजनक वृद्धि हो रही है। आगे देखिए, सामाजिक प्रथाएं तथा जीवन मूल्य की बात हो रही है। जनसंख्या के स्थानांतरण को नियंत्रित भी करते हैं, जिसका प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष प्रभाव जनसंख्या के वितरण प्रतिरूप में देखने को मिलता है। आगे देखिए, भौतिकवादी पाश्चात्य संस्कृति आर्थिक संपन्नता के लिए जनसंख्या के प्रवास को प्रोत्साहित करती है, जिसके परिणाम स्वरूप अधिक जनसंख्या वाले यूरोपीय देशों से बड़े पैमाने पर मानव स्थानांतरण अल्प जनसंख्या वाले अमेरिकी, ऑस्ट्रेलियाई, अफ्रीकी तथा अन्य क्षेत्रों के लिए हुआ। इसके विपरीत पूर्वी यानी कि एशिया की बात हो रही है तथा प्राच्य सभ्यता वाले एशियाई देशों के लोगों में क्षेत्रीय गतिशीलता कम पाई गई। इसके भी कारण थे। यहाँ पर भारत में कहा गया, यहाँ पर पहले ब्राह्मणों ने कहा कि अगर आपको समुद्र नहीं पार करना है, अगर समुद्र पार करोगे तो आपकी जाति भ्रष्ट हो जाएगी, आपका धर्म खत्म हो जाएगा, आप मर जाओगे। तो कुछ हद तक तो देखने में लगता है कि बहुत ख़राब बात है, नहीं करना चाहिए। यही इसी कारण भारत में क्या हुआ कि भारत गुलाम हो गया। बहुत सारी विदेशी कंपनियां भारत आई, लेकिन भारत का एक्सपेंड इस तरह से न हो पाया। लेकिन कुछ हद तक देखने पर यह अच्छा भी लगता है कि आज दुनिया में एक तरह से दूसरे तरफ लोग बेचैन आत्मा की तरह जाते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं, भागते रहते हैं। उसी का परिणाम तो है आज ये इतनी बड़ी बड़ी बीमारियाँ, इतने बड़े बड़े महानगर, महानगर क्या वो दुनिया के सबसे बड़े से बड़े स्लम बन चुके हैं। वहाँ पर सब लोग एक दूसरे के प्रति पीछे भाग रहा है, बेचैन आत्मा है, वह कभी ना खत्म होने वाला गुब्बारा की तरह फूलता जा रहा है उनकी आकांक्षा। अब वो कहाँ खत्म होगा ये तो आप सोच कर ही सोचने वाली बात है। आगे अब राजनीतिक कारक, राजनीतिक कारक में देखते हैं। सरकारी नीतियाँ जनसंख्या के वितरण को विभिन्न रूपों में नियंत्रित करती हैं। विभिन्न देश अपनी सामाजिक आर्थिक परिस्थिति के अनुसार अपनी अपनी नीतियों का निर्धारण करते हैं, जिसके द्वारा जनसंख्या वृद्धि तथा प्रवास को नियंत्रित करने का प्रयत्न किया जाता है। बीसवीं शताब्दी के आरंभ तक जनसंख्या प्रवास पर राष्ट्रीय नियंत्रण कम होता था, जिससे बड़े पैमाने पर जनसंख्या का स्थानांतरण यानी माइग्रेशन संभव हो सका था। उस समय जहां नए आर्थिक संसाधनों का पता चलता था, वहां उच्च प्रौद्योगिकी वाले सघन देशों से लोग आकर बसने लगते थे।
और उपनिवेशों की स्थापना करते थे। जैसे अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा की बात हो रही है। इन सब जगह पर संसाधनों की खोज में ही यूरोप के लोग आकर वो अस्थायी बस गए थे। फिर इसी के चक्कर में भारत पूरे एशिया पर यूरोपियों ने कब्जा कर लिया, अफ्रीका पर कब्जा कर लिया। द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात लगभग सभी राष्ट्रीय सरकारों ने अप्रवास पर प्रतिबंध लगा दिया। ऑस्ट्रेलिया की श्वेत नीति के परिणाम स्वरूप वहाँ गोरी जातियों के अतिरिक्त अन्य लोगों को नागरिकता नहीं प्रदान हो सकती है। इसी प्रतिबंध के कारण सघन बसे हुए एशियाई तथा अफ्रीकी देशों से अप्रवासन पूर्णतः प्रतिबंधित है। यही कारण है कि ऑस्ट्रेलिया की कुल जनसंख्या भारत की जनसंख्या के पचासवें भाग से भी कम है। जितने लोग भारत में प्रतिवर्ष जन्म ले लेते हैं उतना भी ऑस्ट्रेलिया की आबादी न है। और ऑस्ट्रेलिया का जनसंख्या क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का लगभग ढाई गुना है। तो क्या अगर पूरी दुनिया में बराबरी की बात हो तो क्या ऑस्ट्रेलिया में बाहर से लोगों को आने नहीं देना चाहिए? यह सोचने वाली बात है। इसी प्रकार देश का विभाजन हो गया। युद्ध आदि के परिणाम स्वरूप भी जनसंख्या का स्थानांतरण होने से जनसंख्या वितरण प्रतिरूप प्रभावित हुआ। पहले दिल्ली, जिसकी लैंग्वेज उर्दू हुआ करती थी, वहाँ पर अधिकतर आबादी इस्लाम यानी मुस्लिमों की थी। वहीं लाहौर, जहाँ की आबादी अधिकतर पंजाब यानी सिखों और हिंदुओं की थी। आज़ादी के बाद क्या हुआ, दोनों का डेमोग्राफिक डिविडेंड बदल गया। आज दिल्ली की आबादी अधिकतर हिंदुओं की है और आबादी खड़ी बोली है। वहीं जो पाकिस्तान का लाहौर है वह पहले हिंदुओं का था, आज वह मुसलमानों का हो चुका है, जिससे दोनों देशों के जनसंख्या वितरण में उल्लेखनीय परिवर्तन हुआ था। ये बात कब, तो भारत और पाकिस्तान के। आगे देखिए जनांकिक कारक यानी डेमोग्राफिक कारक देखिए, जनसंख्या की वृद्धि, प्रवास, नगरीकरण जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले प्रमुख जनांकिक तत्व हैं। बहुत से विकासशील देशों में प्रयत्न के पश्चात भी जन्म दर में अधिक कमी नहीं आ पाई है, जबकि चिकित्सा सुविधाओं के विकास से क्या हुआ, मृत्यु दर में कमी आ गई। अब क्या होगा, मृत्यु दर कम हो गया और जन्म दर में कमी न आई तो जनसंख्या क्या होगा, बढ़ेगा ही, विस्फोट कर जाएगा। इसके परिणाम स्वरूप वहाँ प्राकृतिक वृद्धि की गति निरंतर तीव्र बनी हुई है और जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ती जा रही है। इसी कारण से भारत सहित अनेक विकासशील देशों में जनसंख्या विस्फोट की स्थिति उत्पन्न हो गई है। विकासशील देशों की स्थिति भिन्न है, सॉरी डेवलप यानी विकसित की बात हो रही है। अधिकांश विकसित देश जैसे अमेरिका यानी यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका, पश्चिमी यूरोप यानी जर्मनी, फ्रांस, इंग्लैंड की बात हो रही है, जापान तथा ऑस्ट्रेलिया में जन्म दर और मृत्यु दर दोनों नियंत्रित है और निचले स्तर पर पहुंच गई है तथा दोनों में अंतर बहुत कम हो गया है। इससे उन देशों में जनसंख्या की वृद्धि दर लगभग रुक गई है वृद्धि और जनसंख्या के घनत्व में लगभग स्थिरता आ गई है। इसी प्रकार नगरीकरण के विकास का भी जनसंख्या के वितरण पर प्रभाव पाया गया है। नगरों के विकास से ग्रामीण रोजगार आदि विभिन्न सुविधाओं की खोज में ग्रामीण लोग क्या करते हैं, शहर की तरफ अंधी दौड़ शुरू करते हैं।
तो होता क्या है इस बार ही देखिए, कोरोना के कारण जब देश में लॉकडाउन घोषित कर दिया गया तो जितने जो रोजी रोटी करने वाले थे, रेहड़ी या फुटपाथ पर बेचने वाले सामान थे या स्टेशनों पर अपना गुजारा बसर करने वाले थे, अब उन लोगों को क्या स्थिति आ गई, वे लोग ना घर के रहे ना कहाँ के रहे पता ही है। अब वे लोग पैदल ही चल दिए अपने गांव की तरफ। लगता था कि जैसे देश या भारत आज दिल्ली सीरिया से भी बेहतर स्थिति में हो चुका हो। भारत सरकार को याद आ गई उन्नीस सौ सैंतालीस वाली विभाजन की वो घटना थी, वो याद आ गई थी। इसको कहा गया है कि विभाजन ये पार्ट टू है, उसमें देश का विभाजन हुआ था धर्म के आधार पर, और यह विभाजन था जो अमीरी और गरीबी के आधार पर विभाजन दिख रहा था, जिससे नगरीय केंद्रों में जनसंख्या का घनत्व अपेक्षाकृत अधिक तेजी से बढ़ने लगता है। शहर देखिए, आज से दस साल पहले शहरों की कितनी आबादी थी और आज कितनी आबादी हो गई है। तो क्या उस व्यवस्था में, उस अवस्था में शहर में क्या आधारभूत सुविधाओं का उतना विकास हुआ है जिस रफ्तार से वहाँ की आबादी बढ़ रही है? नहीं हुआ है, तभी तो स्थिति गंभीर बन गई है। विश्व जनसंख्या वितरण की श्रेणियाँ, यह महत्वपूर्ण है। जनसंख्या वितरण के विश्व मानचित्र के अनुसार संपूर्ण विश्व की जनसंख्या के प्रमुख चार श्रेणियों में उसको विभाजित किया जा सकता है। सबसे पहला अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र, जैसे अधिक जनसंख्या कहाँ मिलेगा? उत्तरी गोलार्ध में। देखिए विश्व की जन लगभग 90% जनसंख्या यानी पॉपुलेशन नॉर्थ हेमिस्फीयर यानी उत्तरी गोलार्ध में निवास करती है, जिसका अधिकांश भाग लगभग भाग तीन विशाल जनसमूहों में केंद्रित है। इन तीन इन तीनों महान जनसमूहों को क्रमशः एशियाई जनसमूह, यूरोपीय जनसमूह और अमेरिकी जनसमूह के नाम से जाना जाता है। तीन, इसमें सबसे पहला है कौन? एशियाई जनसमूह। तो देखिए इसमें कौन आएगा? इसमें पूर्वी, दक्षिणी तथा दक्षिणी पूर्व एशिया के क्षेत्र आते हैं। यह संसार का सबसे विशाल मानव समूह है, जिसका विस्तार चीन, जापान से लेकर इंडोनेशिया होते हुए पाकिस्तान तक, यानी इसके बीच में बांग्लादेश, भारत, म्यांमार, बहुत सारे देश आते हैं। और यह क्या है? तो इस भूभाग पर मानसूनी जलवायु है, और कहा जाए कि यह मानसूनी क्षेत्र तो भी गलत ना होगी, जिसके आधार पर इसे मानसूनी एशिया के नाम से भी जाना जाता है। इसे एशियाई जनसमूह भी कहते हैं। एशियाई जनसमूह क्षेत्रीय रूप से तीन उपखंडों में विभक्त है। पूर्वी एशिया में देखिए, पूर्वी एशिया विश्व का सबसे बड़ा विशाल जनसमूह है, जिसके अंतर्गत संसार की एक चौथाई से अधिक यानी सत्ताईस परसेंट जनसंख्या निवास करती है। चीन विश्व का बृहत्तम जनसंख्या वाला क्षेत्र है, लेकिन संपूर्ण चीन में उसकी आबादी नहीं रहती है। चीन की लगभग नब्बे परसेंट आबादी उसके मात्र दस परसेंट से भी कम क्षेत्र में रहती है।
ताइवान सहित चीन में विश्व की लगभग 21 परसेंट आबादी यानी 130 करोड़ से भी अधिक लोग निवास करते हैं। इसके समीप स्थित द्वीपीय देश जैसे जापान की जनसंख्या लगभग बारह दशमलव आठ करोड़ है, वो भी बहुत है। चीन के उत्तर पूर्व में स्थित कोरिया गणराज्य यानी उत्तर कोरिया और नॉर्थ कोरिया की बात हो रही है, इन दोनों की आबादी भी लगभग पाँच करोड़ है, यह भी अधिक है। इसी प्रकार पूर्वी एशिया में कुल मिलाकर 160 करोड़ लोग निवास करते हैं और वर्तमान में तो यह अधिक ही हो गया होगा। दूसरा क्षेत्र है दक्षिण पूर्व एशिया। तो दक्षिण पूर्व एशिया का जनसमूह अपेक्षाकृत छोटा है और कम संगठित है। इसे हिंद एशिया के विभिन्न भागों में हिंद एशिया के विभिन्न भागों में कुल मिलाकर लगभग बाईस दशमलव एक करोड़ लोग और वियतनाम में लगभग आठ दशमलव तीन करोड़ लोग निवास करते हैं। इंडोनेशिया यानी इंडोनेशिया की बात हो रही है। पहाड़ी एवं पठारी भूमि और द्वीपीय स्थिति के कारण यहाँ जनसंख्या का वितरण असंगठित है, कहीं कहीं गुच्छों की तरह लोग रहते हैं। और दक्षिण एशिया यानी अपने इंडिया की बात हो रही है, तो इंडिया मतलब केवल इंडिया नहीं, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात हो रही है। दक्षिण एशिया के भारतीय उपमहाद्वीप में एक विशाल मानव महासमूह निवास करता है। इसके प्रधान घटक देश भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश है। भारत चीन के पश्चात विश्व का दूसरा बृहत्तम जनसंख्या वाला क्षेत्र है। भारत में लगभग 120 करोड़, वर्तमान में तो यह 140 करोड़, पाकिस्तान में लगभग 18 करोड़ होगा और बांग्लादेश में भी लगभग उतना ही जनसंख्या पाई जाती है। इस प्रकार इन तीनों देशों की आबादी अभी वर्तमान में 150 करोड़ से अधिक है, जो विश्व की कुल जनसंख्या का 20 परसेंट से अधिक है। चीन, भारत, बांग्लादेश, जापान विश्व के प्रमुख चावल उत्पादन देश है। जापान के अतिरिक्त एशियाई जनसमूह के अन्य सभी देश विकासशील देशों की श्रेणी में हैं, केवल जापान विकसित है तथा और जनांकित संक्रमण की विस्फोटक अवस्था से गुजर रहे हैं। इन देशों में स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार तथा आधुनिक दवाओं के प्रयोग में मृत्यु दर में उल्लेखनीय कमी आई है, किंतु जन्म दर में भी अधिक ह्रास न हुआ है, जिस कारण क्या हुआ कि जनसंख्या में वृद्धि लगातार हो रही है। इस प्रकार जनसंख्या वृद्धि दर तीव्र है, जिससे जनसंख्या विस्फोट की स्थिति उत्पन्न हो गई है। भारत, बांग्लादेश जैसे देशों में जनसंख्या पहले से ही अधिक है और उस पर वृद्धि दर भी अधिक यानी लगभग दो परसेंट वार्षिक है। भारत की सत्रह परसेंट है, लेकिन इन लोगों की अधिक है, सत्रह परसेंट दस साल में, यानी प्रत्येक वर्ष एक दशमलव सात परसेंट, जिससे जनसंख्या आकार तेजी से बढ़ता जा रहा है। जनसंख्या की तीव्र वृद्धि से क्या होगा? भोजन की कमी, आवास में कमी, रोजगार में कमी और निर्धनता क्या आगे इसमें वृद्धि हो जाएगी। समस्याएं बढ़ती जा रही है और सामान्य जीवन कठिन होता जा रहा है।
और दूसरा है जनसंख्या का समूह उत्तरी पश्चिमी तथा मध्यवर्ती यूरोप की बात हो रही है। एशिया के पश्चात दूसरा विशाल जनसमूह यूरोप महाद्वीप में स्थित है। यूरोप के उत्तरी पश्चिमी तथा मध्यवर्ती भाग में स्थित देशों में कुल मिलाकर विश्व की लगभग एक चौथाई जनसंख्या निवास करती है। कितना विश्व की? लगभग एक चौथाई यानी पच्चीस परसेंट। यूरोपीय जनसमूह के अंतर्गत Germany, Great Britain, France, Italy, Spain, Poland, Yugoslavia, Romania, Netherland, पुर्तगाल, हंगरी, बेल्जियम आदि देश सम्मिलित हैं। इसमें जब जो यूरोप है आज, यूरोप में तो जात के आधार पर ही वहाँ पर देशों का बंटवारा हो गया, या कहीं उनके बोली के हिसाब से, जिस तरह से भारत में सैकड़ों बोलियां हैं, अगर इसी आधार पर भारत में बंटवारा होता तो आज भारत इंडियन कॉन्टिनेंट होता और इस इंडियन में, इंडिया में आज सैकड़ों देश होते छोटे-छोटे, वही यूरोप की हाल है। यूरोपीय जनसमूह 40 डिग्री उत्तरी से, याद कीजिए यह जीरो डिग्री अगर मान लेते हैं हम लोग तो 23 डिग्री कर्क रेखा और 40 डिग्री उत्तरी से लेकर 60 डिग्री यानी यह पूरा का पूरा टेम्परेट रीजन है, उत्तरी अक्षांश के मध्य पाया जाता है और जिसकी सर्वाधिक सघनता 45 डिग्री नॉर्थ से 55 डिग्री नॉर्थ अक्षांश के मध्य स्थित कोयला पट्टी है। जहाँ एशिया में अधिक जनसंख्या कृषि क्षेत्रों में पाई जाती है, जहाँ उपजाऊ मिट्टी है वहाँ जनसंख्या है, वहीं यूरोप में यह जनसंख्या औद्योगिक विकास का प्रतीक है, इसीलिए कोयला पट्टी में अत्यधिक जनसंख्या पाई जाती है, जहाँ आधुनिक उद्योगों तथा नगरों का विकास हुआ है। औद्योगिक क्रांति के पूर्व यूरोप में जीवन का मुख्य आधार कृषि थी और अधिकांश जनसंख्या नदी घाटियों तथा मैदानी क्षेत्रों में निवास करती थी। यहाँ जलोढ़ और लोएस, जलोढ़ यानी जल के द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी और लोएस यानी ये हवाओं के द्वारा बहाकर मतलब उड़ाकर लाई गई मिट्टी मिट्टियाँ मिलती हैं, जो कृषि के लिए उपयुक्त है। अतः उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक यूरोपीय लोग मुख्यतः कृषि से ही जीविकाएं जीविका प्राप्त करते थे, किंतु औद्योगिक क्रांति के पश्चात बीसवीं शताब्दी के आरंभ तक उत्तरी पश्चिमी यूरोप के देश विश्व के उद्योग प्रधान देश बन गए। उत्तरी पश्चिमी तथा मध्य यूरोप के औद्योगिक सभ्यता का पूर्ण विकास हुआ और वहाँ जनसंख्या के संकेंद्रण का मुख्य आधार विनिर्माण उद्योग का विकास हुआ है विकास है। पश्चिम में ब्रिटेन से लेकर पूर्व में यूक्रेन तक फैली हुई कोयला पेटी में विविध प्रकार के उद्योग धंधों का अधिक विकास हुआ है, जिनमें लोहा, इस्पात, मशीनरी, वस्त्र, दवाएं, प्लास्टिक पदार्थ, विद्युत उपकरण एवं सामग्री बनाने के कारखाने प्रमुख हैं। कोयला पेटी के भीतर तथा समीपवर्ती भागों में खनिज, लोहा, कोयला, मैंगनीज आदि खनिज पदार्थों के पर्याप्त भंडार हैं, जो औद्योगिकरण में सहायक हैं। इसी पेटी में जनसंख्या की सघनता सबसे अधिक है, अतः इसे यूरोपीय जनसंख्या की धुरी भी कहा जाता है। आगे देखिए, यूरोपीय औद्योगिक पेटी का विस्तार पश्चिम में अधिक हुआ है और पूर्व की ओर यह संकीर्ण यानी पतली होती गई है। पश्चिमी यूरोपीय देश लगभग 200 वर्ष पहले जनांकीय संक्रमण की प्रथम अवस्था यानी उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर से बाहर निकल चुके थे। कब? लगभग 200 साल पहले। और आज ये जनांकीय संक्रमण दर की, संक्रमण की अंतिम अवस्था में पहुँच गए हैं, यानी जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों निम्नतम स्तर में पहुँच गई है तथा जनसंख्या वृद्धि लगभग रुक गई है तथा जनसंख्या स्थिर हो जाती है। इन देशों में जनसंख्या का घनत्व तो अधिक है, किंतु विकासशील देशों की भांति यहाँ अति जनसंख्या समस्या नहीं है। सारे लोग के सारे लोग स्किल्ड हैं। रोजगार के पर्याप्त अवसरों की उपलब्धि, प्रति व्यक्ति औसत उच्च आय, वैज्ञानिक तथा तकनीकी प्रगति, औद्योगिक तथा व्यापारिक विकास और उच्च नगरीकरण आदि के फलस्वरूप उत्तरी यूरोप में सामान्य जीवन स्तर उच्च और आधुनिक सुविधाओं से पूर्ण है। यूरोप की बात हुई। और तीसरा महत्वपूर्ण पेटी कौन है? तो उत्तरी पूर्वी अमेरिका की बात हो रही है। तो विश्व का तीसरा बड़ा जनसमूह उत्तरी अमेरिका के उत्तरी पूर्वी भाग में स्थित है, जो एशियाई और यूरोपीय जनसमूह की तुलना में बहुत छोटा है। इसके अंतर्गत संयुक्त राज्य अमेरिका के उत्तरी पूर्वी भाग और कनाडा के पूर्वी तटीय क्षेत्र सम्मिलित है, यानी यह वही क्षेत्र जहाँ पर न्यूयॉर्क है, वाशिंगटन है और ग्रेट लेक्स यानी Michigan, Superior, Erie, Huron, Ontario आदि झील जो महान ग्रेट लेक्स है, उनकी उन्हीं वहीं का क्षेत्र, उसी क्षेत्र की बात हो रही है। इसे अमेरिकी जनसमूह के नाम से भी जाना जाता है। अमेरिकी जनसमूह विश्व का सबसे नवीन और विकसित मानव समूह है। इसका उद्भव और विकास मुख्यतः यूरोपीय प्रवास के परिणाम स्वरूप हुआ है, यानी यूरोप के लोग वहां जाकर बस गए। यहाँ की अधिकांश जनसंख्या यूरोपीय मूल की है, जिसके कारण यहाँ यूरोपीय संस्कृति की प्रमुखता पाई जाती है। अमेरिकी जनसमूह की कुल जनसंख्या में लगभग 90% यूरोप से आए हुए लोगों की आबादी है। यूरोपीय जनसंख्या प्रवास के साथ ही यूरोप में विकसित वैज्ञानिक तथा तकनीकी ज्ञान और पूंजी का हस्तांतरण भी उत्तरी अमेरिका के लिए हुआ, जिसके प्रयोग से वहाँ उपलब्ध खनिज संसाधनों का तीव्र गति से विदोहन आरंभ हुआ। नए नए उद्योग धंधे स्थापित होते गए। इस क्षेत्र में अनेक बड़े बड़े औद्योगिक केंद्र जहाँ विविध प्रकार के उद्योग धंधे संचालित होते हैं। इस औद्योगिक पेटी में लोहा इस्पात उद्योग, मशीनरी एवं इंजीनियरिंग उद्योग, मोटर कार उद्योग, वस्त्र उद्योग, रसायन तथा इलेक्ट्रॉनिक उद्योग आदि अधिक विकसित अवस्था में है। यहाँ के निर्मित सामान विश्व के आदि अन्य देशों में प्रयुक्त किए जाते हैं। और मध्यम जनसंख्या वाले क्षेत्र में नई तथा पुरानी दुनिया के सभी महाद्वीपों में मध्यम जनसंख्या वाले क्षेत्र स्थित हैं। विश्व के उन भागों में जहाँ प्राकृतिक तथा मानवीय दशाएं अधिक जनसंख्या के भरण पोषण के लिए उपयुक्त नहीं है, किंतु वे मानव विकास के लिए अनुपयुक्त भी नहीं है। ऐसे क्षेत्रों में कहीं कहीं भौगोलिक दशाएं मानव विकास के लिए उपयुक्त भी है, लेकिन इनका विस्तार अपेक्षाकृत कम है। एशिया में भूमध्य सागर के पूर्व में स्थित तुर्की, इजराइल, जॉर्डन, लेबनान में जनसंख्या का वितरण मध्यम प्रकार का है। कहाँ कहाँ? तुर्की, यह वही क्षेत्र जो यूरोप को एशिया से जोड़ता है। फिर इजराइल, जॉर्डन, लेबनान यानी सबके सब भूमध्य सागर के बाउंड्री वाले क्षेत्र, इसमें जॉर्डन के का सीमा भूमध्य सागर से नहीं टच करता है, याद कीजिएगा। और दक्षिणी पूर्वी यूरोप में, याद कीजिए, दक्षिण पूर्वी यूरोप में कौन, तो रूम सागर के, रूम सागर एक नाम है, सॉरी रूम सागर नहीं, रूस सागर के पूर्ववर्ती देशों में जनसंख्या अधिक सघन नहीं है। रूम सागर, रूस सागर नहीं। इन देशों में कृषि के लिए पर्याप्त उपजाऊ भूमि उपलब्ध नहीं है, क्योंकि अधिकांश भूमि कैसी है यहाँ पर, तो पहाड़ी और पठारी है, यानी यूराल की बात हो रही है। ग्रीष्मकाल शुष्क रहने के कारण खेती अधिकतर शीत ऋतु में होती है। रूस सागरीय जलवायु वाले इन भागों में मुख्यतः रूस सागर नहीं, रूम सागर मुख्यतः रसदार फलों की खेती की जाती है। यहाँ बड़े उद्योग धंधों का विकास नहीं हुआ है और उद्योग के नाम पर छोटे छोटे धंधे ही पाए जाते हैं। दक्षिणी पूर्वी और पूर्वी यूरोप में भी जनसंख्या के वितरण सामान्य ही कहा जा सकता है। इसके अंतर्गत यूक्रेन तथा रूस के भाग सम्मिलित हैं, जहाँ कृषि और उद्योग दोनों का पर्याप्त विकास हुआ है। और उत्तरी अमेरिका की बात, तो उत्तरी अमेरिका के मध्य पूर्वी भाग जो मुख्यतः कृषि प्रदेश है, कौन, तो मध्य पूर्वी भाग, यानी यह पेरीज की क्षेत्र की बात हो रही है। मध्यम जनसंख्या वाला क्षेत्र है। यहाँ बड़े बड़े कृषि फार्मों पर आधुनिक यंत्रों के प्रयोग से उन्नत कृषि की जाती है। यहाँ जनसंख्या कम होते हुए भी कृषि उन्नत अवस्था में, क्योंकि वह कृषि मशीनीकृत कृषि है। यहाँ गेहूँ, मक्का, कपास आदि की विकसित कृषि पेटियाँ पाई जाती हैं। इस भाग में दूर दूर कृषि फार्मों पर कृषि गृह यानी फार्म स्टेड के रूप में प्रकीर्ण अवस्था अधिवास पाए जाते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के पश्चिमी तटों तट पर भी नगरों के विकास से जनसंख्या का जमाव बढ़ा है। इसके अतिरिक्त मैक्सिको तथा मध्य अमेरिका और पश्चिमी द्वीप समूह में भी जनसंख्या मध्यम जनसंख्या वाले क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। कौन कौन, तो वही मध्य अमेरिकी के देश कौन कौन, तो मैक्सिको सबसे अमेरिका के दक्षिण वाला इलाका, उसके नीचे आता है आपका बहामास, इक्वाडोर, पनामा, होंडुरास और भी कुछ सारे देश, वहाँ पर लगभग छः सात देश हैं। और दक्षिण अमेरिका, तो दक्षिण अमेरिका में देखिए, दक्षिण अमेरिका में पूर्व तथा पश्चिमी समुद्र तटीय भागों में जनसंख्या का वितरण सामान्य है। Brazil, Argentina, Uruguay, Venezuela, Peru तथा चिली के समुद्र तटीय भाग इसी प्रकार के हैं। अफ्रीका में नील की घाटी, उत्तर पश्चिमी अफ्रीका में मोरक्को तथा अल्जीरिया, कौन मोरक्को, जहाँ से इब्न बतूता आया था भारत। पश्चिमी अफ्रीका के तटवर्ती भाग में गिनी और नाइजीरिया, गिनी यही गिनी है जहाँ पर नाइजीर नदी, नाइजर नदी अपना जल गिराती है, यहीं पर पश्चिमी अफ्रीका वाला क्षेत्र। और दक्षिणी पूर्वी अफ्रीका में, दक्षिण पूर्व की बात हो गई, यहाँ जनसंख्या का वितरण न अधिक है और न ही सॉरी न ही कम है। और ऑस्ट्रेलिया के दक्षिणी पूर्वी मैदान में भी, ऑस्ट्रेलिया में कहा तो ऑस्ट्रेलिया के दक्षिणी पूर्वी मैदान यानी मान लेते हैं यह पूरा ऑस्ट्रेलिया था यहाँ पर क्वींसलैंड वाला इलाका। दक्षिणी पूर्वी मैदान में ही अधिकांश जनसंख्या का निवास है, जिसकी सघनता मध्यम प्रकार की है और न्यूजीलैंड की गणना भी इसी क्षेत्र के अंतर्गत की जाती है। और आगे देखिए तीसरा क्षेत्र अल्प एवं अत्यल्प जनसंख्या वाले क्षेत्र। इसके अंतर्गत विश्व के बसे हुए उन क्षेत्रों को सम्मिलित किया जाता है जहां जनसंख्या का निवास बहुत कम है और यह यत्र तत्र बिखरे हुए समूह में पाई जाती है, किंतु ये क्षेत्र पूर्णतया जनरिक्त नहीं है, यानी आबादी है कहीं कहीं है। इन क्षेत्रों में भूविन्यास, जलवायु, मिट्टी, जलापूर्ति आदि का अनुपयुक्त होना और आर्थिक संसाधनों, यातायात के साधनों आदि का अभाव जनसंख्या वृद्धि तथा सघनता में अवरोधक है। और तीसरे क्षेत्र में हम लोग कहाँ थे, तो इसके अंतर्गत विश्व के बसे हुए उन क्षेत्रों को सम्मिलित किया जाता है जहाँ क्या होगा, तो जनसंख्या का निवास बहुत कम, नाम ही कम, और यत्र तत्र बिखरे हुए समूह में पाई जाती है, किंतु यह पूर्णतः जनरिक्त नहीं, यानी कहीं कहीं आबादी है। इन क्षेत्रों में भूविन्यास, जलवायु, मिट्टी, जलापूर्ति आदि का अनुपयुक्त होना मुख्य कारक है। आर्थिक संसाधनों, यातायात के साधनों आदि का अभाव जनसंख्या वृद्धि तथा सघनता में अवरोधक है। और आगे देखिए, इस प्रकार के क्षेत्र सामान्यतः मरुस्थलों, भूमध्य रेखीय घने भागों, जंगली भागों के बाहर स्थित सीमांत क्षेत्रों में, कटे पटे पठारों तथा निचली पहाड़ी प्रदेशों, कनाडा तथा यूरेशिया के यूरेशिया के पाटेगा, याद कीजिए पटाएगा वन क्षेत्र, तो पटाएगा वन क्षेत्र कहाँ है, तो यूरेशिया। और एशिया में पश्चिमी चीन, तिब्बत, मंगोलिया तथा एशियाई रूप के विस्तृत भूभाग में जनसंख्या का निवास पाया जाता है। और चौथा नाम ही है निर्जन प्राय या एवं बिना बसे क्षेत्र, यानी आबादी ही नहीं है। तो पृथ्वी का लगभग आधा स्थलीय क्षेत्र पूर्णतः अथवा लगभग जनसंख्या विहीन है, जहां अस्थायी मानव निवास का अभाव है। ऐसे क्षेत्र अत्यंत उष्ण तापमान, अत्यधिक वर्षा अथवा अति शुष्कता तथा धरातलीय विषमता के कारण मानव निवास के लिए सर्वथा प्रतिकूल है, जिसके कारण यहाँ अस्थायी मानव निवास अभी तक नहीं हो पाया है। इन क्षेत्रों में मानव निवास के अभाव के लिए जलवायु की कठोरता को ही सर्वाधिक उत्तरदायी माना गया है। और यहाँ देखिए, विश्व के बिना बसे प्रदेश अधिक प्रधान, यानी वैसा क्षेत्र यहाँ दिया हुआ है नीचे जिसमें मानव निवास नहीं करता है, और इनको चार भागों में बांटा गया है। कौन कौन? पहला अधि अति शीत क्षेत्र, यानी यह पोलर क्षेत्र है। तो अति शीत क्षेत्र कौन होगा? प्रायः यह कौन? तो आर्कटिक सर्किल का क्षेत्र, भूमध्य सॉरी मरुस्थलीय क्षेत्र, और फिर कौन, शुष्क, गहरा शुष्क क्षेत्र, ये सब आएंगे। और अति उष्णार्द्र क्षेत्र यानी जहाँ अत्यधिक गर्मी है, अति शुष्क यानी कि मरुस्थलीय क्षेत्र जहाँ वर्षा न हो, अति शीत क्षेत्र जहाँ तापमान कम हो, और अति उच्च पर्वतीय क्षेत्र यानी जैसे कि पहाड़ों की चोटियाँ। क्लियर है। यहाँ देखिए एक से कम जनसंख्या वाले क्षेत्र, तो वह आपका ब्लैक से दिया हुआ है, तो एक से कम वाला सबसे, यहाँ देखिए 200 से अधिक जनसंख्या वाला क्षेत्र, यहाँ प्रति एक किलोमीटर 200 लोग रहते हैं। तो कौन कौन, तो यहाँ देखिए यह एशिया, पश्चिमी एशिया का क्षेत्र आ गया, और पश्चिमी सॉरी पूर्वी यूरोप आदि 200 किलोमीटर से अधिक जनसंख्या वाले आबाद क्षेत्र हैं। और एक से कम, तो एक से कम वाला क्षेत्र ये पूरा कनाडा का क्षेत्र है, और यह सहारा डेजर्ट, ऑस्ट्रेलिया का पूरा ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट आदि क्षेत्र आते हैं। और इसी तरह से आप देख सकते हो, ये अंदाज लगा सकते हो कि कहाँ कितनी आबादी है। आगे बढ़ते हैं, अब जनसंख्या का घनत्व तो देख लेते हैं थोड़ा सा। तो किसी प्रदेश या क्षेत्र में जनसंख्या वितरण की सही तथा सार्थक जानकारी जनसंख्या की कुल मात्रा से नहीं हो पाती है। भूमि और जनसंख्या के सही संबंधों के जानने के लिए क्षेत्रफल और जनसंख्या के अनुपात का ज्ञान अधिक महत्वपूर्ण है। किसी प्रदेश के क्षेत्रफल और जनसंख्या के अनुपात को ही सामान्यतः जनसंख्या का घनत्व कहा जाता है। यानी कोई क्षेत्र सेक्टर ए है, सेक्टर बी है, सेक्टर बी की क्षेत्रफल पाँच सॉरी आबादी पाँच सौ है, सेक्टर ए की आबादी चार सौ है। तो क्या समझे कि सेक्टर बी की आबादी अधिक है, सेक्टर ए की आबादी कम है। लेकिन सेक्टर ए में अब का क्षेत्रफल कितना है, एक किलोमीटर है, और सेक्टर बी का क्षेत्रफल कितना हो गया, तो पाँच किलोमीटर। तो से हम कुल जनसंख्या का जो अनुपात निकाले क्या करेंगे, जनसंख्या में उसके क्षेत्रफल से भाग दे देंगे। तो सेक्टर ए में क्या आएगा जनघनत्व, तो चार सौ व्यक्ति प्रति किलोमीटर में आ गया। और सेक्टर बी में क्या होगा, तो प्रति किलोमीटर एक सौ व्यक्ति जनघनत्व आया। तो जनघनत्व कहाँ कम है, तो सेक्टर बी में। लेकिन सेक्टर बी में क्या है, जनघनत्व अधिक है, लेकिन सॉरी कम है, और जनघनत्व अधिक कहाँ है, तो सेक्टर ए में है। लेकिन जनसंख्या कहाँ का अधिक है, तो सेक्टर बी का है। तो हम लोग समझेंगे क्या कि सेक्टर बी में अधिक आबादी है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वो अधिक घना है, वो बड़ा भी तो हो सकता है। इस प्रकार जनसंख्या का घनत्व भूमि पर जनसंख्या के दबाव को प्रदर्शित करता है। अब जनसंख्या घनत्व के प्रकार है, विभिन्न उपयोगी तथा उद्देश्यों से जनसंख्या घनत्व की गणना प्रकार से की जा सकती है। जनसंख्या घनत्व के प्रमुख प्रकार निम्नलिखित हैं। पहला, अंकगणितीय घनत्व। यह क्या होगा, तो देखिए, तो किसी प्रदेश या भू क्षेत्र के कुल क्षेत्रफल और उसकी कुल जनसंख्या का अनुपात अंकगणितीय घनत्व कहलाता है।
इसके द्वारा प्रति इकाई क्षेत्रफल यानी प्रति वर्ग किलोमीटर अथवा प्रति वर्ग मील में रहने वाले व्यक्तियों की औसत संख्या का बोध होता है। वास्तव में अंगणीय घनत्व मनुष्य और भूमि का साधारण अनुपात है, जो हम लोग बताए थे। यानी देखिए यहाँ अंगणीय घनत्व बराबर प्रदेश की कुल जनसंख्या, तो मान लेते हैं प्रदेश की कुल जनसंख्या एक हज़ार और प्रदेश का कुल क्षेत्रफल तो मान लेते हैं सौ किलोमीटर, तो सौ से इसमें भाग दीजिए, यानी प्रति किलोमीटर यहाँ पर कितने लोग रह रहे हैं, तो दस व्यक्ति प्रति किलोमीटर यहाँ पर निवास करती है। यह अंकगणितीय घनत्व हुआ। कुल जनसंख्या के में कुल क्षेत्रफल से भाग देने पर प्राप्त भागफल ही जनसंख्या का अंकगणितीय घनत्व होता है। अब दूसरा देखिए आगे, फिर आगे बढ़ते हैं। जनसंख्या का घनत्व व्यक्तियों की औसत संख्या का घोतक है। एशिया में 122 व्यक्ति प्रति किलोमीटर जनसंख्या का अंकगणितीय घनत्व है, किंतु यूरोप में मात्र बत्तीस व्यक्ति प्रति किलोमीटर रहते हैं। वहीं अफ्रीका में यह घटकर उनतीस व्यक्ति प्रति किलोमीटर चली जाती है। वहीं और उत्तर अमेरिका में सोलह व्यक्ति, दक्षिण अमेरिका में बीस व्यक्ति और ऑस्ट्रेलिया में मात्र प्रति किलोमीटर व्यक्ति तीन लोग ही निवास करते हैं, जो बहुत कम है। एशिया में जनसंख्या के अंकगणितीय घनत्व में अधिक असमानता पाई जाती है, जहां बांग्लादेश में दस सौ नब्बे व्यक्ति प्रति किलोमीटर निवास करती है। वहीं कोरिया प्रायद्वीप की बात हो रही है तो उसमें चार सौ नवासी किलोमीटर, जापान चार सौ नवासी व्यक्ति प्रति किलोमीटर, जापान में तीन सौ इक्यावन व्यक्ति प्रति किलोमीटर और भारत में अभी वर्तमान 2011 की जनगणना के अनुसार तीन सौ बिरासी व्यक्ति प्रति किलोमीटर, वहीं जब श्रीलंका में 300 व्यक्ति प्रति किलोमीटर लोग निवास करते हैं। में यह अंकगणितीय घनत्व 300 व्यक्ति प्रति किलोमीटर से है या उससे अधिक है। वहीं फिलीपींस में लगभग 300 कम ही है अभी, वियतनाम में लगभग ढाई सौ, पाकिस्तान में लगभग 200, चीन में 140 व्यक्ति प्रति किलोमीटर निवास करते हैं। इसके विपरीत पश्चिमी एशियाई देशों में जनसंख्या का अंकगणितीय घनत्व बहुत कम है, लगभग 50 व्यक्ति प्रति किलोमीटर। किसी देश या प्रदेश के कुल क्षेत्रफल और कुल जनसंख्या के आंकड़े प्रायः सुगमता से उपलब्ध हो जाते हैं, जबकि जनसंख्या घनत्व की गणना के लिए प्रयुक्त अन्य आंकड़ों की प्राप्ति में कठिनाई होती है। यही कारण है कि विश्व स्तर पर विभिन्न देशों में जनसंख्या की सघनता के तुलनात्मक अध्ययन हेतु सामान्यतः जनसंख्या का अंकगणितीय घनत्व ही प्रयुक्त होता है और यही जनसंख्या घनत्व का प्रतिनिधित्व भी करता है। आंकड़ों की सुलभता के कारण ही किसी देश की प्रशासनिक इकाइयों के संदर्भ में भी अंकगणितीय घनत्व ही अधिक प्रचलित और लोकप्रिय है। सर्वाधिक प्रयुक्त होने वाला होने वाले जनसंख्या के अंकगणितीय घनत्व के कुल मौलिक दोष हैं। कुछ मौलिक दोष भी हैं जिससे यह जनसंख्या की सघनता का सही स्वरूप प्रकट नहीं कर पाता है। इसकी गणना के लिए कुल जनसंख्या को कुल क्षेत्रफल से विभाजित किया जाता है। कुल क्षेत्रफल में पर्वत, पहाड़, जंगल, दलदली भूमि, जलाशय, रेगिस्तान आदि जल विहीन भूमि का क्षेत्रफल भी सम्मिलित होता है। इस प्रकार इन क्षेत्रों में भी उसी प्रकार जनसंख्या का निवास मान लिया जाता है। जैसा कि आवासित क्षेत्र के लिए है। अतः बसे हुए क्षेत्रों में जनसंख्या का घनत्व वास्तविकता से बहुत कम या बहुत अधिक हो सकती है। जैसे भारत में ही एक और जहां बिहार की का क्षेत्रफल देखिए मात्र लगभग तिरानवे हज़ार किलोमीटर है, आबादी लगभग अब ग्यारह करोड़ हो चुका है, यानी कि प्रति वर्ग किलोमीटर कितने लोग रहते हैं बिहार में, तो लगभग ग्यारह सौ। वहीं थार डेजर्ट भी है भारत में, हिमालय का क्षेत्र भी है, दक्षिणी भारत है, वहाँ पर प्रति वर्ग किलोमीटर आबादी बहुत कम है। और भारत का औसत आबादी कितना है प्रति वर्ग किलोमीटर, तो 2011 की जनसंख्या के अनुसार तीन सौ बयासी व्यक्ति, तो इसमें अंतर है, लेकिन यह पूरे भारत का जनसंख्या घनत्व मान लिया जाता है। उदाहरण के लिए चीन की वास्तविक जनसंख्या इसके पूर्वी भाग में है, जहां जनसंख्या का घनत्व एक हजार व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से भी अधिक है, किंतु संपूर्ण चीन का जनघनत्व 140 व्यक्ति प्रति किलोमीटर आता है। इसका कारण यह है कि उसके संपूर्ण क्षेत्रफल में चीन का पश्चिमी पहाड़ी और पठारी भाग भी सम्मिलित होता है, जो मानव निवास के लिए अयोग्य है और चीन के लगभग तीन चौथाई भाग पर विस्तृत है। यानी चीन में तीन चौथाई भाग मानव निवास के लिए अयोग्य है और एक चौथाई आबादी एक चौथाई क्षेत्र में ही चीन की अत्यधिक जनसंख्या निवास करती है। इस प्रकार निष्कर्ष यह है कि जनसंख्या का अंकगणितीय घनत्व वास्तविकता से दूर होता है और केवल सांख्यिकी औसत का प्रदर्शित करता है और जो अधिक भ्रामक होता है। अतः उद्देश्य एवं आवश्यकता अनुसार इसके स्थान पर अन्य प्रकार के जनसंख्या घनत्व का प्रयोग करना अधिक उपयोगी और सार्थक होगा। आगे देखिए, दूसरा है कायिक घनत्व। यह क्या है? यह अंकगणितीय घनत्व का परिमार्जित रूप है जो अपेक्षाकृत अधिक सार्थक तथा उपयोगी होता है। इसकी गणना के लिए कुल क्षेत्रफल के स्थान पर केवल कुल कृषि योग्य भूमि को ही सम्मिलित किया जाता है। यह घनत्व यह प्रकट करता है कि किसी प्रदेश की प्रति इकाई कृषि भूमि पर औसत कितने मनुष्यों का भार है। मानव निवास के लिए अनुपयुक्त भूमियों को कुल क्षेत्रफल से निकाल देने के परिणाम स्वरूप कायिक घनत्व अधिक सही तथा तथ्य प्रस्तुत करता है। अब कायिक घनत्व मतलब इसका सूत्र देखिए, कायिक घनत्व बराबर प्रदेश की कुल जनसंख्या बटे प्रदेश की कुल कृषि योग्य भूमि की बात हो रही है। वर्ष 2001 में भारत की कुल जनसंख्या एक अरब या एक सौ दो करोड़ थी, मान लीजिए एक सौ दो करोड़, और कुल कृषि योग्य भूमि कितना था तो पंद्रह दशमलव छः दो लाख था। इस प्रकार भारत का कायिक घनत्व कितना हुआ उस समय के अनुसार, जब औसत घनत्व भारत का कितना है, अंकगणितीय घनत्व तीन सौ पच्चीस, तो, तो कायिक घनत्व तो छः सौ संतावन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर आता है। भारत का अंकगणितीय घनत्व देख चुके हैं। किसी प्रकार देश का कायिक घनत्व उसके अंकगणितीय घनत्व से अधिक होता है। इस प्रकार इस घनत्व से यह ज्ञात होता है कि अमुक देश या प्रदेश में प्रति इकाई कृषि भूमि पर मनुष्यों की औसत संख्या कितनी है।
अंक गणितीय घनत्व की तुलना में अधिक श्रेष्ठ होते हुए भी इसमें कुछ दोष रह जाते हैं। कायिक घनत्व की गणना में यह मान लिया जाता है कि किसी देश में निवास करने वाले सभी लोगों की जीविका कृषि पर आधारित है। यह कल्पना कुछ अत्यधिक कृषि प्रधान देशों में तो सही हो सकती है, लेकिन उन देशों के लिए वास्तविकता से अधिक दूर है जिसका आधार उद्योग है, व्यापार तथा अन्य द्वितीयक और तृतीयक क्रिया होती है, क्योंकि ऐसे देशों की बहुत थोड़ी जनसंख्या ही कृषि पर आश्रित है। जैसे यूरोप की बात हो गई, जापान, अमेरिका की बात हो गई। तो उदाहरण के लिए Japan, England, Germany, Netherland, Belgium, संयुक्त राज्य अमेरिका आदि औद्योगिक देशों में 10 परसेंट से भी कम जनसंख्या का आर्थिक आधार कृषि है। अतः कायिक घनत्व की उपयोगिता केवल एशियाई देशों में कृषि प्रधान देश जैसे कि भारत, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, बांग्लादेश, चीन मान सकते हैं के लिए ही अधिक महत्व रखता है। तीसरा है एक कृषि घनत्व के आधार पर। तो कृषि घनत्व या खेतिहर घनत्व कायिक घनत्व का परिष्कृत रूप है, जो कुल कृषि योग्य भूमि और कृषि पर आधारित जनसंख्या के पारस्परिक संबंध को प्रकट करता है। इसकी गणना में प्रदेश की कुल कृषि योग्य भूमि या कुल कृषि भूमि से कृषि में संलग्न कृषि पर आधारित कुल जनसंख्या को विभाजित किया जाता है। यानी कुल कृषि योग्य भूमि या कुल कृषि भूमि या कृषि में संलग्न भूमि, यानी जो कृषि पर ही और कृषि पर आधारित जो कुल जनसंख्या है उसको विभाजित कर दिया जाता है। इस प्रकार कृषि घनत्व प्रति इकाई कृषि भूमि पर आधारित व्यक्तियों की औसत संख्या को दर्शाता है। यहाँ देखिए, कृषि घनत्व बराबर कृषि में संलग्न या कृषि पर आधारित जनसंख्या बटा कृषि कुल कृषि योग्य भूमि, यानी यह कुल जनसंख्या नहीं, कृषि में संलग्न या उसके एलाइड सेक्टर में लगे हुए कुल आबादी की बात हो रही है। जिस देश में कृषि योग्य भूमि अधिक है वहाँ कृषि घनत्व कम पाया जाएगा। इसी प्रकार जहाँ कृषि पर जनसंख्या कम जनसंख्या आधारित है या कम लोग खेती में संलग्न है वहाँ भी कृषि घनत्व कम पाया जाता है। <clears throat> जनगणना 2001 के अनुसार भारत में कृषि में संलग्न कृषि जनसंख्या कृषक एवं कृषक समूह तेईस सौ इकतालीस लाख थी, यानी लगभग तेईस करोड़ माने पच्चीस करोड़, और कुल कृषि योग्य भूमि पंद्रह लाख से अधिक थी। इस प्रकार भारत में कृषि घनत्व 150 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। वहीं भा-, भारत, चीन, बांग्लादेश आदि कृषि प्रधान देशों में 70% से अधिक जनसंख्या कृषि पर आधारित है, अतः यहाँ कृषि घनत्व अधिक पाया जाता है। आगे देखिए, जापान, ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे औद्योगिक देशों में कम लोग कृषि कार्यों में लगे हुए हैं, अतः वहाँ कृषि घनत्व बहुत कम है। कृषि प्रधान देशों अथवा गैर कृषि प्रदेशों दोनों ही प्रकार के देशों के लिए कृषि भूमि पर जनसंख्या के वास्तविक दबाव को ज्ञात करने के लिए कृषि घनत्व उपयोगी है। यह कायिक घनत्व की तुलना में कम पाया जाता है। साधारणतः कृषि जनसंख्या का प्रतिशत जितना ही अधिक होगा, यह सूचकांक उतना ही अधिक होता जाएगा। आगे देखिए, अब आर्थिक घनत्व की बात हो रही है।
तो जनसंख्या घनत्व की सर्वाधिक सार्थकता तथा उपयोगिता तब होती है जब वह यह प्रदर्शित करने में समर्थ हो कि उपलब्ध संसाधनों के अनुसार भूमि पर जनसंख्या का वास्तविक दबाव कितना है। जिन देशों में कृषि भूमि कम है अथवा कृषि पर बहुत कम जनसंख्या आश्रित होती है और अधिकांश जनसंख्या उद्योग, व्यापार, परिवहन, सेवाओं तथा अन्य विविध कार्यों से आय अर्जित करती है, वहाँ भूमि पर जनसंख्या के वास्तविक दबाव को कायिक अथवा कृषि घनत्व द्वारा प्रकट नहीं किया जा सकता। ऐसे देशों के लिए आर्थिक घनत्व का महत्व सबसे अधिक है। आर्थिक घनत्व संपूर्ण जनसंख्या और सभी संसाधनों के मूल्यों यानी कि किसी एक इकाई का अनुपात होता है। जैसे कि आर्थिक घनत्व बराबर क्या, देश की कुल जनसंख्या बटे देश के संपूर्ण संसाधनों का मूल्य, बस इसे आप इसको विभाजित कर दीजिए तो आपका आर्थिक घनत्व आ जाएगी। जैसे देखिए, आर्थिक घनत्व की गणना के लिए देश के समस्त संसाधनों का मूल्यांकन किसी एक मौद्रिक इकाई जैसे कि डॉलर, पाउंड या रुपया में कर सकते हैं। किसी देश के सभी भूगर्भिक, जलीय, वन, कृषि भूमि की उत्पादकता, तकनीकी क्षमता आदि असंख्य तथ्यों का सही सर्वेक्षण तथा किसी एक मौद्रिक इकाई में उनका मूल्यांकन करना अत्यंत जटिल कार्य है और कठिन कार्य भी है। यही कारण है कि सिद्धांतः सर्वाधिक उपयोगी तथा सार्थक सूचक होते हुए भी आर्थिक घनत्व ज्ञात करने का सफल प्रयास विकसित पाश्चात्य देशों में भी नहीं हो पाया है। और एक और है पोषण घनत्व। इसमें देखिए, पोषण घनत्व यह प्रदर्शित करता है कि किसी प्रदेश में खाद्यान्नों के अंतर्गत प्रयुक्त प्रति इकाई भूमि पर मनुष्यों की औसत जनसंख्या कितनी है। इस प्रकार यह साधारणतः खाद्यान्न भूमि और जनसंख्या का अनुपात होता है। यह इस कल्पना पर आधारित है कि मनुष्यों को पोषण खाद्यान्न के रूप में ही प्राप्त होता है। जिन कृषि प्रधान देशों में कोई एक खाद्यान्न ही अधिकांश कृषि भूमि पर उगाया जाता है, वहाँ कुल खाद्यान्न भूमि के स्थान पर केवल प्रधान खाद्यान्न के अंतर्गत प्रयुक्त भूमि को ही सम्मिलित करके ही करके भी पोषण घनत्व की गणना की जा सकती है। जैसे देखिए यहाँ पर पोषण घनत्व बराबर देश की कुल जनसंख्या में क्या भाग देंगे, नीचे प्रदेश की प्रमुख खाद्यान्न अथवा कुल खाद्यान्न भूमि से भाग दे दीजिए तो क्या आएगा, पोषण घनत्व आ जाएगा। जैसे ऐसे देशों के लिए पोषण घनत्व की उपयोगिता कम हो जाती है जहाँ की जनता मुख्यतः आयातित खाद्यान्नों पर निर्भर होती है अथवा जहाँ भोजन में खाद्यान्न का गौण महत्व होता है तथा पोषण का अधिकांश भाग मांस, फल, दूध आदि पदार्थों से प्राप्त होता है, वहाँ पर पोषण घनत्व क्या है तो वह उतना उपयुक्त न हो पाता है। आगे देखिए, अब जनसंख्या वृद्धि देखेंगे हम लोग। तो वीडियो हम लोग का बहुत बड़ा होते जा रहा है, इसलिए जनसंख्या वृद्धि या पार्ट थ्री में लाएंगे। तो इसी के साथ धन्यवाद। आशा करते हैं कि अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें तथा पार्ट थ्री के साथ जल्द ही मिलते हैं। तब तक धन्यवाद।